अब हमाई साथ हैं शैलेंद्र सिंग साहब जो डिप्टी कमिशनर है हापुड के और हम इनसे बात करेंगे और जानेंगे यूपी इंटरनेशनल टेट शो में हापुड के कितनी स्टोर रिप्रेजेंट कर रहे हैं और उसका क्या रिस्पॉंस मिलता है स्वागत है शैलेंद्र जी आपका गिरे नोरीज में तो यूपी इंटरनेशनल टेट शो जो है इसका क्या एहम योगदान होगा जो वन डिस्टीक वन प्रोड़क्ट पे जो है और उस पर हापुड भी आपका रिप्रेजेंट कर रहा है यहां पे तो आर्थिक इस्तिकिती मजबूत करेगा यह ट्रेट शो सबसे पहले आपको बहुत बहुत धन्यवाद बिना मेडिया के कोई भी कारे आगे नहीं बढ़ पाता है जनपद हापुड एक छोटा सा जनपद है लेकिन यह इंसियार का प्रमुख जनपद है तो हम सभी लोगों ने यहां पर कोशी सही की है कि मानने मंत्री जी के मंसाय के नरूप जो यूपी ट्रेट सो लगा उसमें जनपद हापुड की बागीदारी ज्यादा ज्यादा हो इ आपको बिजनेस मिल सके आपकी अच्छी ब्रांडिंग हो सके और हमें लगता है थर्टी फाइव इस्टाल्स में बहुत ही बेहत खुस है उनका रिस्पांस इतना अच्छा है मुझे अंदर से बहुत ज्यादा खुस महसूस करा रहा है जैसे गोशना भी की जाग चुकी है जब हर साल यह ट्रेट शो जो है आयोजित किया जाएगा तो कितने उत्साहित हैं इसको लेकर जो इक्जिबीटर से बहुत ही ज्यादा है मतलब इग्जिप्टर्स भी हैं लगाने वाले भी बहुत है हमने बता है थर्टी फाइव को बहुत एक्सलेंट फीड़ वाइक है तो अगली बार तो हमें लगता है इस पेस बहुत कम पड़ जाएगा लोग अभी से बुक करने शुरू कर दिये हैं और ज्यादा जो चोटे मोटे सामने आये थे उनको हम लोग जैसे इस पेसलाइजेशन हो एक तरफ उस तरह विंदूओं को भी लेके आएंगे तो और ज् का आउटकम आएगा क्या-क्या-क्या मुकतपाद है जो यहां पे लोग ब्रदरशित कर रहे हैं हमारे यहां पे जैसे आक्सीजन का हमने प्लांट लगवाया असिरवात कॉर्बनिक्स का जिस सरवोकान में आप खड़े इनके ट्रांसफार्मर एक बड़ा ब्रांड भी है स अगले बार तो हम और ज्यादा दुगुना तिगुना छमता के साथ हम लोग इसमें काम करेंगे जी धन्यवाद तो आप थे शैलेंदर सिंग डिप्टी कमिशनर रहापूर जो हमसे रूबरू थे और इनसे बात करके हमें पता चला कि जो भी यहां पे इक्सबीटर्स हैं वो ट्रेट शो के लेके बहुत उत्साहित हैं खोश हैं जाहिर सी बात है कि ट्रेट शो जो है पुरी तरह से हिट साबित हुआ है वीडियो जनलिस सौरफ के साथ रोहित प्यदर शंगिरेनो निउस